RAS Mains परीक्षा को पोस्टपोन करवाने की मांग लगातार तूल पकड़ती जा रही है। राजस्थान यूनिवर्सिटी के गेट पर पिछले दस दिनों से लगातार अभ्यर्थी जो हैं अपनी मांग को लेकर धरने पर बैठे हैं। हाल फिलहाल दो अभ्यर्थी आमरण अनशन पर और भूख हड़ताल पर बैठ चुके हैं, जिनकी तबीयत भी नासाज बनी हुई है, खराब हो चल रही है, कई बार ट्रीटमेंट कर चुके करवा चुके हैं, बावजूद इसके वो यहाँ पे बैठे हुए हैं। मेरे पीछे देख सकते हैं तमाम जो प्रदेश के क्षेत्रों से आए हुए अभ्यर्थी हैं, वो अपनी परीक्षा को मांग को जो या यूँ कहें कि परीक्षा पोस्टपोन करवाने की मांग जो है उसको लगातार बुलंद करते हुए नजर आ रहे हैं। निर्मल चौधरी जो यहाँ पे छात्र संघ अध्यक्ष है वो भी पहुँच चुके हैं, पहले भी उन्होंने समर्थन दिया था, एबीवीपी ने भी समर्थन दे दिया है इनको, और तमाम जो <clears throat> नेता हैं वो भी इधर से इनके इनसे मिलकर जा चुके हैं समर्थन के लिए। लेकिन भजनलाल सरकार जो है वो कहीं ना कहीं अभी तक अपनी हठ धर्मिता पर अड़ी हुई है और हठ धर्मिता के कारण ही हज़ारों की तादाद में जो सैकड़ों अभ्यर्थी बैठे हैं यहाँ पे, वो अपनी मांग को मनवाने के लिए। सबसे खास बात यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा, कैमरा पर्सन संजय से आग्रह करूँगा दिखाएं कि यहाँ पे महिला अभ्यर्थियों की संख्या भी अच्छी खासी देखने को मिल रही है, क्योंकि ये भी अब RAS Mains exam है उसको पोस्टपोन कराने के लिए जो युवा बैठे हैं यहाँ पे उनके धरने में शामिल हुई हैं। खैर हमारे साथ कुछ अभ्यर्थी मौजूद हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं और जानते हैं आखिर में कब तक इनका अनशन चलने वाला है, क्या रणनीति रहने वाली है, क्योंकि कल कैबिनेट की बैठक होनी है, उनको आश्वासन दिया गया कि कैबिनेट की बैठक में आपको जो मांग है उस पर विचार किया जाएगा। कहीं ना कहीं उम्मीद जगी है इनमें। अपना नाम बता दीजिए क्या है?
सर मेरा नाम दीपक है।
दीपक, कहाँ से पधारे हैं यहाँ पे आप?
मैं सर टोंक से हूँ।
दीपक देखिए, कल कैबिनेट की बैठक है, तमाम जो समर्थन मिलना था आपको वो मिल चुका, नेताओं की बात करें, एमएलए की बात करें, विपक्ष की बात करें, बावजूद इसके अभी तक कोई सरकार द्वारा कोई पहल नहीं की गई है, ना आपके द्वारा बात की गई है। क्या मानते हैं कि कब तक चलेगा धरना ये?
सर धरना तो जब तक हमारा प्रेस नोट नहीं आ जाएगा जब तक चलेगा ही। और रही बात किसी मंत्री के आने की, तो हमारे माननीय विधायक, हमारे माननीय जो कैबिनेट मंत्री है हमारे मदन दिलावर जी, किरोड़ी लाल जी, काफ़ी और अन्य लोग भी यहाँ पर हमारा समर्थन देखे गए हैं। लेकिन हम समर्थन के भूखे नहीं हैं। अब हमें आश्वासन भी नहीं चाहिए, हमें समर्थन चाहिए। हमें चाहिए केवल प्रेस नोट। हमारा जो उद्देश्य है वो प्रेस नोट चाहिए, ना हमें आश्वासन चाहिए।
का प्रेस नोट चाहिए आप?
सर हमारे को पोस्टपोन्ड का, इसको तीन माह आगे किया जाए और तत्काल प्रभाव से किया जाए। और सरकार को चेतावनी भी दे देता हूँ कि आप जल्दी से शीघ्र निर्णय नहीं लिए तो आंदोलन उग्र उग्र की ओर बढ़ेगा ये फाइनल है।
देखिए, एक सवाल आपसे ये भी बनता है कि आपके डेलीगेशंस दोनों डिप्टी सीएम से बहुत पहले भी मिल चुके हैं, लगातार मुलाकातों का दौर जारी भी है, सीएम से भी आपके कैंडिडेट्स मिल चुके हैं, बावजूद इसके अभी तक कोई रणनीति तैयार तय नहीं हुई है सरकारी तरफ से कि किस प्रकार से आपको समझाया जाए, किस प्रकार से आपकी मांगों को सहमति बनाई जाए। आपकी तरफ से लगातार धरना प्रदर्शन जारी है, क्या रणनीति रहने वाली है कि कैबिनेट कल कैबिनेट बैठक होनी है?
नहीं, हमें बिल्कुल सरकार से बिल्कुल आशा है इस चीज़ को लेकर हमारे ऊपर सकारात्मक परिणाम आएगा, क्योंकि जिनको हमने चुन के भेजा है उन पर कहीं ना कहीं हमारे ऊपर एक भरोसा टिका हुआ है। और अब जल्दी ही सरकार इस पर निर्णय ठोस कदम उठाएगी, जल्दी से जल्दी।
ठोस कदम उठाने की बात कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों ने कही है और कल कैबिनेट की बैठक है, यानी अठारह जनवरी को कैबिनेट की बैठक होनी है, तो वहाँ पे इनको आश्वासन दिया गया था कि बैठक में आपको ये जो मांग है उस पर विचार किया जाएगा, तो उम्मीद जगी है। एक अभ्यर्थी और मौजूद है, क्या नाम है, कहाँ से पहुँचे हैं?
अनिल अनिल बांदीकुई से।
अनिल, आप यहाँ पहुँचे हैं, तीन चार दिन से मैं लगातार फॉलो कर रहा हूँ, कवरेज कर रहा हूँ आपको, लेकिन अभी तक कोई तय नहीं हो पाया कुछ भी।
जी। जी, जिस तरीके से शांतिपूर्वक संवैधानिक तरीकों से हम हमारी मांग उठा सकते हैं, हमने उन सभी माध्यमों का प्रयोग किया है। सबसे पहले हमने एक ग्रुप बनाया, टेलीग्राम ग्रुप के जरिए हम यहाँ पे आए और उसके बाद में हम हमारी मांग को पचास से ज़्यादा मंत्री और विधायकों को ज्ञापन दे के हमारी मांग पहुंचाई। हमने हमारे डेलीगेशन गए हैं, कल भी किरोड़ीलाल जी मीना जो कैबिनेट मंत्री हैं उनसे हमारा डेलीगेशन मिला है और उन्होंने ये आश्वासन दिया है कि 18 जनवरी को जो कैबिनेट की मीटिंग होने वाली है उसमें सर्वसम्मति से एक उचित फैसला आपके पक्ष आपके पक्ष में लिया जाएगा। नहीं, ये तो नहीं कहा है, लेकिन एक उचित फैसला लिया जाएगा, सर्वसम्मति से लिया जाएगा। तो अभी तक क्योंकि हमने बहुत सारे आश्वासन हमको मिले हैं गवर्नमेंट की तरफ से, तो क्योंकि इतने सारे आश्वासन हैं तो हमने इतना सारा संघर्ष किया है। आज नवा दिन है और इतना यहाँ पे जनवरी का महीना है, बहुत हार्श कंडीशंस रहती हैं, रजाइयाँ यहाँ पे गीली हो जाती हैं और यहाँ पे इस तरीके से बहुत ज़्यादा आत्मबल की ज़रूरत होती है। और आज नौ दिन तक हम रुके हुए हैं, इतने आश्वासन हमने झेले हैं, तो एक आश्वासन और सही, और हमें अपेक्षा है, हमें ये हम आश्वस्त हैं कि ये हमारे पक्ष में आएगा परिणाम है जो।
एक सवाल आपसे बनता है कि कल कैबिनेट की बैठक होनी है और आश्वासन आपको कैबिनेट की बैठक में ही बाद में दिया गया था कि आपकी कैबिनेट की बैठक में जो मांग है उस पर विचार किया जाएगा। क्या उम्मीद है आपको कि कल कैबिनेट की बैठक में सकारात्मक फैसला होगा?
जी, हमें पूरी उम्मीद है, क्योंकि हमने जितने भी कैबिनेट कैबिनेट मंत्री हैं उनको ज्ञापन दिया है और सबके सब, क्योंकि कैबिनेट है जो कैबिनेट मंत्रियों से ही बनती है, तो कैबिनेट के जितने भी मंत्री हैं उन्होंने हमें सकारात्मक आश्वासन दिया है और वो सभी हमारी मांग सर्वसम्मति से रखेंगे और मुख्यमंत्री साहब हमारी मांग को मानेंगे। हम पूरी तरीके से इस बात के लिए आश्वस्त हैं।
ठीक है, साफ साफ अभ्यर्थियों को कहना है कि जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होती तब तक हम यहाँ से हटने वाले नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है कि कैबिनेट की बैठक कल होनी है, उससे पहले इनको आश्वासन दिया गया था कि कैबिनेट की बैठक में आपकी मांगों पर विचार किया जाएगा, तो अब इनको उम्मीद जगी है। अब देखने वाली बात यह होगी कब, जैसे कल बैठक होनी है तो उसके बाद क्या नतीजा निकल के आता है। कुछ महिला अभ्यर्थी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। कहाँ से पहुँचे, नाम क्या आपका?
मेरा नाम रेखा है, मैं दौसा से हूँ।
देखा, देखिए आप यहाँ पे पहुँची हैं, लगातार आपके अभ्यर्थी साथी जो हैं अनशन पे बैठ चुके हैं, कई और हॉस्पिटल भी पहुँच चुके हैं, बावजूद इसके सरकार के कानों तक जू नहीं रेंग रही। क्या लगता है आपको, कितनी क्या मंशा हो सकती है सरकार की?
सर सर अभी तो लग रहा है जैसे कल कैबिनेट की मीटिंग है उसके हिसाब से लग रहा है कि पॉजिटिव रिस्पांस आया है हर तरह से, तो हमें पूरी उम्मीद है कल कैबिनेट मीटिंग में हमें अ, हमारे पक्ष में फैसला आएगा और हमारी मांगे ज़रूर मानी जाएगी। कम से कम तीन महीने का तो समय दो, क्योंकि हमको कम से कम एक महीना हो गया, हम पूरे माइंडली डिस्टर्ब हो चुके हैं, कोई भी कुछ भी पढ़ाई नहीं हो रही सर हमारी। अगर हमें कम से कम तीन महीने ही तो चाहिए और हमें पूरी उम्मीद है गवर्नमेंट से कि हमारे पक्ष में फैसला आएगा।
एक, एक सवाल ये भी था बीच में कि शिक्षा मंत्री मदन दिलावर जो नए बने हैं वो भी आके गए थे पिछले दिनों और उन्होंने भी एक आश्वासन दिया था। वहीं पे डिप्टी सीएम दिया कुमारी प्रेमचंद बैरवा से आपके डेलीगेशन से मिल चुके हैं, बावजूद उसके अभी तक कोई सकारात्मक बात नहीं आई है। तो क्या लगता है आपको कि सरकार अब अपनी हठधर्मिता छोड़ के आपकी बात मानेगी, आपकी तरफ झुकाव करेगी?
बिल्कुल सर, हमें पूरा आ, मतलब हमें वो है कि ज़रूर मानेगी।
जिस तरह से हमें जैसे कल हमारे मिले हैं, डेलीगेशन मिला है सर से, किरोड़ी माननीय किरोड़ी सर भी यहाँ पे आए हैं, दिलावर सर भी यहाँ पे आए हैं, तो उन्होंने हमें पॉजिटिव रिस्पांस मिला उनकी तरफ से और हमें पूरी उम्मीद है कि कल हमारा काम हो जाएगा।
उम्मीद है आपको, लेकिन लगातार जब से धरना प्रदर्शन शुरू हुआ है तब से तब से लेकर आज तक लगातार मिलने जुलने का कार्यक्रम शुरू है, दौर शुरू है, अभी तक तो फैसला कुछ हुआ नहीं। अब क्या लास्ट मोमेंट पे है, क्योंकि आपका आमरण अनशन हथियार होता है लास्ट, वो भी आपने अपना लिया है।
सर अभी आमरण अनशन अपना लिया है, लेकिन अभी भी सिर्फ उन्होंने जूस पिया है। अभी भी हम आज सांकेतिक भूख हड़ताल पे हैं सभी बच्चे। अगर कल हो जाता है हमारा काम तब तो ठीक है, वरना कुछ और करेंगे, क्योंकि हमने अभी तक सिर्फ गांधीवादी तरीके से अपनी मांगों को रखा है। अगर कल हमारी मांगे नहीं मांगी जाएगी, मानी जाएगी तो फिर पता नहीं क्या होगा, हमें खुद को भी नहीं पता कि क्या होएगा, क्योंकि हमारे लिए यही सबसे बड़ा और, और कोई वैकेंसी नहीं है। मैं खुद, मेरे मम्मी पापा नहीं है, मैं खुद, मुझे पता है कि मैं किस तरीके से यहाँ पे पढ़ाई कर रही हूँ। यहाँ का जो बहुत मतलब पीजी वगैरह रूम वगैरह एफर्ट करना बहुत है, कोचिंग की फीस वगैरह बहुत ज़्यादा हुआ है। सर हम एक महीने से डिस्टर्ब है, कोई पढ़ाई नहीं हो रही हमारी, और वैसे भी तीन महीने मिले हमारे पास, ट्वेंटी थ्री सब्जेक्ट है, उनको रिवाइज करने में एक अगर तुम बैठोगे तो एक काफ़ी सारे तो प्री से बहुत डिफरेंट सब्जेक्ट है, नहीं होता। जो चलो ठीक है हम तीन महीने में कर लेंगे, लेकिन जो पहले हम आरएस की वैकेंसी हुई है उनको भी तो पाँच महीने, आठ महीने, ग्यारह महीने मिले, फिर हमारे पास एक तीन महीने क्यों? और वैसे भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं, मतलब जो चुनाव में ड्यूटी लगी है सरकारी कर्मचारियों की, उनको तो फिर भी बिल्कुल ही टाइम नहीं मिला, उनको तो एक डेढ़ महीना मिला है, उनके साथ तो सरासर अन्याय है सर।
ठीक है, देखिए रेखा महिला अभ्यर्थी हैं, पहुंची हैं यहाँ पे धरने पे, उन्होंने साफ कहा कि मैं, मेरे पिताजी और माताजी इस दुनिया में नहीं है, बावजूद इसके सारा खर्चा मैनेज करना बहुत मुश्किल हो रहा है मेरे लिए, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार को अपनी हर धर्मिता छोड़ के हमारी मांगों की तरफ ध्यान देना चाहिए। भजनलाल की सरकार जो डबल इंजन की कही जाती है, उसको लेकर कहीं ना कहीं इनका जो संवेदन संवेदना है वो कहीं ना कहीं बाहर निकलती नजर आ रही है। देखिए तमाम जो छात्र यहाँ पे हैं, अभ्यर्थी हैं, वो बैठे हुए हैं और अपनी मांग को लेकर लगातार अपनी आवाज़ जो है बुलंद की जा रही है और कहीं ना कहीं बात की जा रही है कि इनकी मांगों पर ध्यान दिया जाएगा। एक अभ्यर्थी और भी मेरे साथ मौजूद है, हम उनसे बात कर लेते हैं। आपका नाम क्या है, कहाँ से पहुँचे आप?
<laughs> मेरा नाम राहुल मीणा है, मैं करौली से आया हूँ।
राहुल, लगातार हम कवरेज दे रहे हैं, लगातार आप यहाँ पे डटे हुए हैं और आने वाले समय में कैबिनेट की बैठक की एक लास्ट उम्मीद है आपकी, अगर उसमें भी फैसला नहीं हुआ तो?
<laughs> इतने दिन हो गए भटकते भटकते, अब बहुत हमारे ये उसकी परीक्षा ले रहे हैं धैर्य की। अब देख लिया कल फैसला हो जाएगा तो ठीक है, नहीं तो फिर हम हमारे हिसाब से करेंगे। अब तो हम गांधीवादी तरीके से सत्याग्रह पे बैठे हुए हैं, सबसे मिल लिए, सबसे रिक्वेस्ट कर ली, नीचे से लेके उपखंड अधिकारी से लेके सीएम तक सबको ज्ञापन दे दिया, सबके सामने हमारी मांगे रख दी। हम बिल्कुल परेशान हैं वैसे तो, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि बड़ी ये दुखद बात है कि जिस गवर्नमेंट का या जिनका ये मेन मुद्दा था और ये कांग्रेस की घोषित डेट है मेंस की, और उसको इन्होंने इतना, उसके लिए इतना इन्होंने ब्यूरोक्रेसी को इतना ऊपर अपने हावी होने दिया कि डेट को बढ़ाने के लिए उनको इतना, यहाँ पे नेता भी संघर्ष कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि हमको पता नहीं है, अप्रत्यक्ष रूप से वो भी लोग परेशान हैं। जब मंत्री, जितने भी कैबिनेट मंत्री हैं, बहुत बड़े पद होता है, वो अगर हमारे फेवर में हैं, वो खुद ज्ञापन दे रहे हैं, सोचने की बात है, जितने भी सांसद वगैरह हैं, मंत्री, कैबिनेट मंत्री सारे ज्ञापन दे रहे हैं, तो इसका मतलब वो खुद सहमत हैं, वो हमारी मांगों से सहमत हैं। और इसमें जब वो हमारे मुख्यमंत्री, वो मुख्य सचिव हैं, उनको वो एग्री नहीं कर पा रहे या मुख्य सचिव जो हैं उनसे एग्री नहीं हो रहे, तो इसका मतलब यही है कि ब्यूरोक्रेसी है वो पूरी तरह हावी हुई है। तो ये बड़ी सोचने वाली बात है कि एक छोटी सी बात के लिए इनको इतना संघर्ष उनको भी करना पड़ रहा है। तो ये बड़ी दुखद बात है हमारे लिए तो, कि हम ना तो ऐसी सरकार, ऐसी हम सोचा था कि बीजेपी सरकार इस तरीके से अपने डिसीजन को इतना वो करेगी, और इनका, इनका छात्र में ही और युवाओं की वजह से ही इस बार गवर्नमेंट इनकी बनी है। सीधा सबको पता है कि युवाओं ने बढ़ चढ़ कर चुनाव में भाग लिया था, और हमको भी पूरी उम्मीद यही थी कि जैसे कि इन, इनके ट्वीट वगैरह थे, इनके खुद के मुद्दे थे, आरपीएससी मेन मुद्दा इन्हीं का था, और उसके लिए हमको इतना मतलब इतनी कठिनाइयाँ महसूस करनी पड़ रही थी, ये हमको महसूस नहीं, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि कल भजन लाल सरकार माननीय हमारे मुख्यमंत्री हैं, वो अच्छा सकारात्मक हमारे लिए निर्णय निकालेंगे, जिससे हमको खुशी मिलेगी और हम उसी उत्साह के साथ में भजन लाल जी के सरकार के साथ में जुड़ेंगे। हमारा पूरा भरोसा है, कैबिनेट मीटिंग है, उसके प्रति हमारा पूरी संवेदना है कि हमारी वो ज़रूर सुनेंगे। हालांकि संघर्ष तो बहुत करना पड़ा है, लेकिन संघर्ष के बाद में ही लाभ मिलता है तो वो बहुत अच्छा होता है, और हम यही उम्मीद करते हैं।
ठीक है, ये इन्होंने साफ कह दिया है कि सरकार को इनकी संवेदनाएं हैं उनको देखनी पड़ेगी, सरकार को सोचना चाहिए, क्योंकि पिछले जब विपक्ष में बीजेपी बैठी थी तो उस समय बीजेपी ने इसी को मुद्दा बनाया था, आरपीएससी भंग होने की बात भी की थी कि मैं दिखाना चाहूँगा, देखिए यहाँ पे बीजेपी सरकार का जो जब विपक्ष में थी उस समय किए गए वादे जो थे वो एक न्यूज़पेपर की कटिंग यहाँ पर लगाकर बाकायदा दिखाने की कोशिश की गई है और जताना जताने की कोशिश की गई है कि सरकार जो है अपने वादों को याद करे और अपने वादों को याद करते जो परीक्षार्थी हैं, अभ्यर्थी हैं, उनकी मांगों पर ध्यान दें। एक महिला अभ्यर्थी ज्योत्सना हमारे साथ जुड़ चुकी है। ज्योत्सना, देखिए लगातार आप यहाँ पे धरने पे बैठी हैं, आज आप भी आमरण अनशन में बैठी हैं, क्या लगता है कि आपके आमरण अनशन से सरकार को कुछ ना कुछ फर्क पड़ेगा?
सर हाँ, फ़र्क पड़ रहा है और हमारा डिसीजन कैबिनेट की मीटिंग के बाद होगा ऑब्वियसली, बट हम चाहते हैं कि एटलीस्ट मिनिमम हमको तीन महीने दे, दिया जाए, क्योंकि एक महीने से तो हम भाग ही रहे हैं, हर एक मिनिस्टर से लिखवा रहे हैं, सरकार ने डिले किया है हमारे डिसीजन टेकिंग में, तो इसका खामियाजा हम क्यों भुगते, तो एटलीस्ट हमको तीन महीने का समय दिया जाए।
ज्योत्सना, आपने ये कहा कि सरकार से तीन महीने की मांग कर रहे हैं, कल की कैबिनेट बैठक के आपने हवाला दिया, तो क्या लगता है कि अगर कल डिसीजन आपके पक्ष में नहीं आया तो क्या रणनीति रहने वाली है?
सर डिसीजन मुझे गवर्नमेंट पे पूरा विश्वास है और बीजेपी गवर्नमेंट ने पहले हमसे प्रॉमिस किया था कि अगर हम सत्ता में आए तो ये सब आपके साथ नहीं होने देंगे। जैसे कि ट्वीट्स आपने देखे हैं तो उसमें बोला है कि प्रदेश की बेटियां रो रही है। दूसरा है कि कांग्रेस गवर्नमेंट अगर इतनी कौन सी हठधर्मिता पे अड़ी हुई है कि ये थोड़ा सा समय युवाओं को और नहीं दे सकती, तो उनके प्रोमिसेस किए हुए हैं। अगर अभी वो बदले तो हम भी अपना वोट बदल लेंगे।
ठीक है, ज्योत्सना ने बता दिया है कि अगर वो बदले हैं तो हम हमारा वोट भी बदलना जानते हैं कि युवाओं की सरकार है और युवाओं के वादों को लेकर, मुद्दों को लेकर उन्होंने सरकार ने इलेक्शन फाइट किया था और जिसमें प्रचंड जीत के साथ उन्होंने सरकार सत्ता में आई थी और अपनी आज भी हाल फिलहाल bhajanlalsharma है, मुख्यमंत्री के पद पर काबिज हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कल कैबिनेट की बैठक होनी है कि जो आश्वासन अभ्यर्थियों को मिला है कि कहाँ तक वो सहमति बनती है या फिर ये धरना यूं ही अनवरत चलता रहेगा। सहयोगी संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, education nagari, जयपुर।